नमस्कार आप देख रहें न्यूज नाइन भारत और मैं हूँ आपके साथ अशोग चौपान देश और दुनिया की तमाँ ख़बरों पर आए डालते हैं एक नजर अंतरगर्द ग्राम बदवारी का है जहाँ पर दो माँ पूर हुए आमकी विवाद में दबंगों ने आज सुबर तरके सौच बैब रिज को पहले लाठी तंडों से मरा पीटा और फिर गोली मार्दी मौके में भारी पुलिस मल्ट तैनात कर दिया गया है आरूपियों के ग तो कहां पे आपको मारे हैं गोली अच्छा सौच के लिए गये तभी मारे हैं काहे का विवाद था आपका अच्छा मलब चुनावी रंजिस को लेकर आपको मारी गई है कहां पर रहने वाले हैं आज आपके चाचा पर बोली से हमला हुआ है क्या मामला था क्या हुआ कर दो महीने पहले मुस्लिम भी विवादिया का दो आपको लेकर के वह उसी कारण भर था मला हुआ है हमारे भर के एक किलोमीटर जाउस के लिए तुबा चार बजे गए तुछ धन्तों तक इंते जाचिया इसके बाद में फोजना को दिया कि तरफ गए पर जेट गन्य और धान को भी तरह रहे हैं हम वहां तक पहुआँके पुरंच धर की तरफ भागे पिर अपनी गुलोरों प्रयम लेकर के वहां पहुआँ दो चाहलों पर दो चाहलों के वहां तक दश्वीश लोग साथ में भगे वहां तक पिर इंको लाजे कि तो अभी आप पे चाचा ने जैसा बताया कि उनको चुनावी रंजिस में बोली मारी गई है मतबर चाचा और कुमार की और हमारे भी कुछ दिनों से अच्छे कंबने नहीं से राजियू की दूशेश लेकिन अब क्या हुआ उस अच्छा इसी वज़स गोली मारी गई है एडिसनल साथ आज एक विद को गोली मारी गई है क्या मामला है मैं ये ग्राम खजवानी के स्टी ग्राम नरीज सिंग वहां सनाव साथा वक्षी में इनको पीस में खायर आरंश नंजरी लगी हुए वहां से पुलिस में इनको जिलाज स्काल पतर आया गया और इनका उत्यार करके और उसीता लिलाज के लिए वहां तब्सकाल रवाना कर दिया गया इसमें जो भी प्रजनों का कहना है कि दो माह पहले भी इस तरीके की वारदात हुईती इन पर हमला हुआ था अगर सही कारवाई होगी तो आज ऐसा है नोबक ना आती है वह तोनों तरफ से मुकर्मेवाजी है और उसमें दूसरा तक जवानत भी करा चुका है वाईती बावर कारवाई देए